आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study of life by Rajesh sir. आज का ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा PGT, TGT, LT, KVS, NVS वाले स्टूडेंट के लिए। जो भी हमारे भाई बहन के biology से PGT, TGT, LT, KVS, NVS की प्रिपरेशन कर रहे हैं या ईएमआरएस की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए आज का ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, इसका आंसर क्या होगा। ओके, तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देख लीजिए, which one of the following algae has a potential of becoming an important source of edible protein. खाने वाली प्रोटीन का मुख्य सोर्स कौन सी algae है? Spirulina, spirulina, spirogyra, Vaucheria, Hydrodictyana. तो इस तरह के तीनों algae किसी भी काम में नहीं आती हैं, इनके अन्य महत्व हैं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number A, spirulina. Okay, next question की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो, give below, give below a list of Indian botanist and their field of research, और उनके रिसर्च से क्षेत्र से संबंधित हैं। You have to field out which is not correctly matched. निम्न में से कौन सी सही मैच नहीं करती है? तो देख लीजिए आप, बाई भरद्वाज जो हैं वो एल्गोलॉजी से संबंधित हैं, बिल्कुल सही बात है। और डी डी पंत ये भी पैलियोबॉटनी से संबंधित हैं। ए एम ओ पी अयंगर तो ये ब्रायोलॉजी से संबंधित नहीं है, इन्हें फादर ऑफ इंडियन बॉटनी कहा जाता है। Okay, father of Indian algology कहा जाता है एम ओ पी अयंगर को। पंचानन महेश्वरी तो ये भी संबंधित है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका सही ऑप्शन क्या है? Option number C. Okay, next question की बात करेंगे, question number three, the chloroplast of Oedogonium is. Trending में क्वेश्चन रहता है ये, ओडोगोनियम का क्लोरोप्लास्ट कैसा होता है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रेटिकुलेट। दिमाग में और कोई कचड़ा नहीं भरना है। देखिए कप शेप्ड जो होता है वो ओडोगोनियम में पाया जाता है, और स्टार शेप्ड होता है वो, अ, तुम्हारा यूलोथ्रिक्स में पाया जाता है। डिस्कॉइड जो तुम्हारा पाया जाता है वो होता है, अ, नेक्स्ट algae में। आगे हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number four, agar agar is mostly obtain from. तो अगार अगार जो होता है एक, एक तरह का पदार्थ होता है जो किस शैवाल से प्राप्त किया जाता है? लेमिनेरिया, डिक्टियोटा, हाइड्रिला या जिलेडियम। तो उसका सही ऑप्शन हो जाएगा जिलेडियम। जिलेड, अ, जेलिडियम से जेली नामक एक पदार्थ प्राप्त किया जाता है जिसे अगार अगार कहा जाता है, और जेलिडियम जो है वो एक रेड algae है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number five, chlorophyll B is not found in. Chlorophyll B किसमें नहीं पाया जाता है? मॉसेस में नहीं पाया जाता है, फर्न में नहीं पाया जाता है, ग्रीन algae में या ब्लू ग्रीन algae में। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा बी जी ए, यानी कि ब्लू ग्रीन algae में क्लोरोफिल ए बी नहीं पाया जाता है। ओके, इसमें क्लोरोफिल ए होता है, इसके अलावा इसमें पिगमेंट्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर Six, a parasitic algae is, निम्न में से कौन सी पैरासाइट algae है? सिफेलिरोस, साइनेला, नॉस्टॉक, ओडोगोनियम। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सिफेलिरोस जो है वो एक पैरासाइटिक algae है जो चाय में लाल किट रोग पैदा करती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number seven, carpospore of Batrachospermum. जो बैट्राकोस्पर्मम का कार्पोस्पोर होता है वो कैसा होता है? Naked and motile, non naked and motile, पहला ऑप्शन था naked and non motile, covered and non motile, covered and motile. तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये नेकेड होता है और नॉन मोटाइल होता है। बैट्राकोस्पर्मम एक रेड algae है, इसमें किसी भी तरह की कोई मोटाइल स्ट्रक्चर नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number eight, intracalary heterocyst are found in. तो इंट्राकैलरी हेट्रोसिस्ट किसमें पाया जाता है? एनाबिना में, गिलियोट्रेकिया या रेबुलेरिया, एनाबिनोप्सिस। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एनाबिना में जो होता है वो इंट्राकैलरी, इंट्राकैलरी हेट्रोसिस्ट पाया जाता है। ओके, इसमें बीच में, अ, जो हेट्रोसिस्ट पाया जाता है, नॉस्टॉक होता है उसमें टर्मिनल तथा, अ, सेंटर में बीच में पाया जाता है। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number nine, which of the following has the largest plant cell. निम्न में से कौन सी सबसे बड़ी प्लांट सेल यानी प्लांट कोशिका है, पादप कोशिका है? स्पायरोगायरा, एस्टाबुलेरिया, कारा, इक्टोकार्पस। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एसिटाबुलेरिया जो है plant kingdom की सबसे लार्जेस्ट सेल मानी जाती है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number ten, study of algae is called. Algae के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी, माइकोलॉजी, फाइकोलॉजी, वायरोलॉजी। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका सही ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर सी, फाइकोलॉजी कहते हैं algae के अध्ययन को। ठीक है, ये ग्रीक भाषा का शब्द है। Next question, question number eleven, which one of the following has a single thylakoid per granum? Has a single thylakoid per granum. तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number A, red alga. Red alga के जो ग्रेनम होता है उसमें सिर्फ एक ही थैलेक्वाइड पाया जाता है, एक ग्रेनम में एक थैलेक्वाइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number, अ, twelve, synzoospore of Vaucheria. Most important question है, एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि सिंजू स्पोर जो बाउचेरिया का होता है वो कैसा पाया जाता है। जो PGT, TGT, LT, KVS, NVS का एग्जाम होता है इसमें जरूर पूछा जाता है। तो देख लेते हैं ये कैसा होता है। यूनिन्यूक्लिएट या biflagellate, binucleate, tetraflagellate, multinucleate, multiflagellate, multinucleate, aflagellate. तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, Multi nucleate and multiflagellate होता है इसका जो सिंजोस्पोर होता है बाउचेरिया का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number thirteen, auxospore आज आर प्रोड्यूस्ड बाय, ऑक्सोस्पोर किसके द्वारा उत्पादित किए जाते हैं? डायटम्स द्वारा, रेड algae द्वारा, यूग्लिना द्वारा, ब्राउन algae द्वारा। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, डायटम्स द्वारा जो होते हैं वो प्रोड्यूस किए जाते हैं ऑक्सोस्पोर। इनमें ऑक्सोस्पोर के द्वारा ही अलैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number fourteen, blue green algae are classified in, नील हरे शैवालों को किसमें वर्गीकृत किया गया है? तो इसका देख लेते हैं ऑप्शन क्या है, रोडोफाइटा है या साइनोफाइटा है, क्राइसोफाइटा है, फियोफाइटा है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, साइनोफाइटा जो है उसमें ब्लू ग्रीन algae को रखा गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number fifteen, oil is the reserve food in, oil किसका रिजर्व फूड है? ठीक है, यहाँ देख लेते हैं, क्लेमाइडोमोनास का, ओडोगोनियम का, बाउचेरिया का, कारा का। तो सही ऑप्शन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी का, बाउचेरिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number sixteen, Nannandria are found in, Nannandria अवस्था किसमें, यानी कि बौना नर अवस्था किसमें पाई जाती है? देख लेते हैं, एक्टोकार्पस, ओडोगोनियम, बाउचेरिया, कारा। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ओडोगोनियम में बौना नर पाया जाता है। ओके, आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number seventeen, in which of the following plants archegonium is absent. देखो पौधों को जो लोअर प्लांट्स हैं उनको दो भागों में बांटा गया है, एक कहा गया आर्चिगोनेट, एक कहा, कहा गया है नॉन आर्चिगोनिएट। तो जो नॉन आर्चिगोनिएट होते हैं वो ब्रायोफाइट से पहले आते हैं। ओके, ब्रायोफाइट से पहले जितने भी पादप उगे थे उन्हें हम नॉन आर्चिगोनिएट कहते हैं, जैसे algae. तो देख लेते हैं निम्न में से algae कौन है, स्पायरोगायरा, फ्यूनेरिया, टेरिस या साइकस। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्पायरोगायरा। बाकी जितने भी हैं ये देखो, फ्यूनेरिया जो होता है वो ब्रायोफाइट है, टेरिस जो है टेरिडोफाइट है और साइकस जो है वो एंजियोस्पर्म है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number eighteen, the organ, sorry, the organ by which Ulothrix is attached to its substratum is called. Ulothrix का वह अंग जिसके द्वारा भूमि के आधार से जुड़ा रहता है कही जाती है। राइजोइड्स कहते हैं, होल्ड फास्ट कहते हैं, ट्राइकोम्स कहते हैं या रूट्स कहते हैं। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number B, hold fast. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number nineteen, which of the following is an algae. निम्न में से कौन एक शैवाल है? निम्नलिखित में से कौन एक शैवाल है? Apple moss, iris moss, club moss या रेनडियर मॉस। देखिए रेनडियर मॉस जो है वो लाइकेन है, क्लब मॉस जो है वो है तुम्हारा क्या बोलते हैं उसे, ब्रायोफाइट है, टेरिडोफाइट है, ठीक है। आगे तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number B, iris mosses. क्या होता है? Iris moss. नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty, blue green algae, blue green algae is not present in the plant body of. निम्न में से नील हरित शैवाल किस पौधे में नहीं पाई जाती है? नील हरित शैवाल किस पौधे में नहीं पाई जाती है? साइकस में, पाइनस में, एजोला में, एंथोसेरास में। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पाइनस में किसी भी तरह के कोई नील हरित शैवाल नहीं पाया जाता। इसमें माइकोराइजा पाए जाते हैं जो फंगल एसोसिएशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी देख लिया था, सॉरी हाँ ट्वेंटी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे twenty one, which alga is responsible for red colour of Red Sea. जो रेड कलर है सी का, लाल सागर का, लाल सागर के लाल रंग हेतु कौन सी शैवाल उत्तरदायी होती है? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं, लेमिनेरिया, यूलोथ्रिक्स, सारगासम या ट्राइकोडेस्मियम। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ट्राइकोडेस्मियम जो होता है वो रेड एल्गा है, ठीक है, जो लाल सागर में बहुताया से अगर उग जाते हैं तो उसका कलर रेड हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number twenty two, globule and nucule as male and female sex organ are found in. Globule एवं न्यूक्यूल नामक नर तथा मादा जननांग पाए जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस पर डबल स्टार बना लो, डबल स्टार, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेमिनेरिया है इसका ऑप्शन, या यूलोथ्रिक्स, सारगासम या कारा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइव अक्षर वाला जो नाम है उसका नाम है कारा। कारा में ग्लोब्यूल और nucule male and female sex organ के रूप में पाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty three, the shape of chloroplast of Spirogyra as is. Spirogyra में हरित लवक का आकार होता है, गर्डिल शेप्ड होता है, कप शेप्ड होता है, रेटिकुलेट होता है या स्पाइरल शेप्ड होता है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number D, spiral shaped पाया जाता है स्पायरोगायरा में जो तुम्हारा हरित लवक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty four, a thallus of Volvox is called as. Volvox का थैलस कहलाता है साइनोफाइट, सीनोबियम, कॉलोनी या फिलामेंट। तो इसका सही ऑप्शन हो जाता है, वैसे तो ये कॉलोनियल algae है लेकिन इसकी algae की कॉलोनी का नाम दिया जाता है क्योंकि इसमें जो कोशिकाएं होती है वो निश्चित पाई जाती हैं। तो निश्चित कोशिकाओं वाली जो कॉलोनी होती है उसे हम सीनोबियम के नाम से जानते हैं। तो इसकी जो कॉलोनी होती है उसे हम सी सीनोबियम कहते हैं। थैलस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? सीनोबियम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 25, number of pyrenoids are and chloroplast in Ulothrix. Ulothrix के पैरेनॉइड में क्लोरोप्लास्ट नंबर, हाँ, यूलोथ्रिक्स में पैरेनॉइड एवं क्लोरोप्लास्ट की संख्या होती है। तो one chloroplast with few pyrenoids, one chloroplast with several pyrenoids, several chloroplast and one pyrenoids, none of these. तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number B, one chloroplast with several pyrenoids. कुछ पैरिनॉइड्स पाए जाते हैं और एक क्लोरोप्लास्ट होता है प्रति कोशिका में यूलोथ्रिक्स की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number 16, Batrachospermum is. Batrachospermum क्या है? ब्लू ग्रीन algae है, ब्राउन algae है, red algae of fresh water है, रेड algae ऑफ सी है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो ये रेड algae है और कहाँ पाई जाती है? फ्रेश वाटर में। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बैट्राकोस्पर्मम एग्जाम में कई बार पूछा जाता है कि ये जो बैट्राकोस्पर्मम है वो कैसी algae है, तो रेड algae है और फ्रेश वाटर में पाई जाती है, ये इसकी विशेषता है। रेड algae जितनी भी हैं सारी सी में पाई जाती हैं, इसको छोड़कर, ठीक है, बैट्राकोस्पर्मम को छोड़कर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number 27, cup cell are found in. जो कप सेल होती है वो किसमें पाई जाती है? Sorry, cap cell, cap cell पाए जाते हैं नॉस्टॉक में, स्पायरोगायरा में, ओडोगोनियम में, सारगासम में। इस बार केवीएस में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, दो हज़ार तेईस का जो केवीएस हुआ था उस पर पूछा गया था। और इसके अलावा पीजीटी में ये ट्रेंडिंग क्वेश्चन रहता है कि cap cell are found in, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number C, Oedogonium. Oedogonium से हर एग्जाम में कोई ना कोई एक क्वेश्चन अवश्य पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number 28, which one of the following alga has diploid sex organ? Which one of the, which one of the following alga, algae has diploid sex organ? निम्न में से किस, निम्न में से कौन से शैवाल में द्विगुणित जननांग पाए जाते हैं? नॉस्टॉक, स्पायरोगायरा, ओडोगोनियम या सारगासम। निम्न में से किस में डिप्लॉयड सेक्स ऑर्गन पाए जाते हैं? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option number D, Sargassum. Sargassum जो होता है इसमें डिप्लॉयड सेक्स ऑर्गन पाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number 29, Who is known as the father of phycology? हमने आपसे पूछा था फादर ऑफ फाइकोलॉजी किसे कहते हैं, शैवाल शास्त्र का पितामह किसे कहा जाता है? एरिस्टोटल को, मैचली को, एम ओ पी अयंगर को, फ्रिस्च को। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा फ्रिस्च। एम ओ पी अयंगर को इंडियन एल्गोलॉजी का फादर कहा जाता है, मैचली को माइकोलॉजी का फादर कहा जाता है, एरिस्टोटल को जूलॉजी biology का फादर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number 13, which one of the following Navicula is related? Which one of the following Navicula is related? Navicula निम्नलिखित में से किससे संबंध रखता है? ये क्वेश्चन आप सभी लोग हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। ओके, देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब दे पाते हैं। आप PGT, TGT, LT, KVS, NVS की अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये क्वेश्चन मालूम होना चाहिए। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। देखते हैं अगली वीडियो में आप कैसा प्रदर्शन करते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको जल्द ही मिलने वाली है algae के सेकेंड लेक्चर की। ये algae का प्रैक्टिस सेट जो है वो फर्स्ट रहेगा और सेकेंड पार्ट हम जल्द ही बनाने वाले हैं।